हेलो एव्रीवन वेल्कम एक टो मैं चनल मामा वेवी होप यू गाइस आर फाइन बच्चे के सड़का पिछला हिस्सा एकदम स्ट्रेट होना सपार्ट होना या जिसे हम ब्लैक हैड स्पॉर्ट सॉफ्ट हैड स्पॉर्ट या बच्चे के सड़का चप्टा होना भी कहते हैं बच्चे में कई रिजनों की वजह से होता है जैसे कि जनम के बाद शुरुआती कुछ हफ्तों में बच्चे सरफ एक ही पोजीशन पे सोते हैं जिसके वज़े से उस पॉर्टिकुलर एरिया में दबाव के कारण बच्चे के सर का वह हिस्सा एक्दम स्ट्रेट या और बहुत सी रिजन्स होते हैं जैसे कि मर्दर के वाम में दो या तीन बच्चे होते हैं जिसके वज़िशे से बच्चों को मुमेंटले प्रॉपर स्पेस ही मिल पाता है या फिर अम्नियोटीक फूट कम हो जाता है बच्चे के जनम से कुछ समय पहले बच्चे को इसके लिए बच्चे को मसाज देते समय अच्छे से प्रेस भी करते हैं बच्चे का हैड कि वह एकदम प्रॉपर गोल शेप में आ जाएं तो आज की वीडियो में मैं आप कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगी जो एपलाई करके आप अपने बच्चे के हैड को एकदम गोल शेप दे सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी जैनुएन एंड हेल्फुल लगती है तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना है बेल आकन को प्रेस करना पिल्कुल ना भूले नीचे दिख रहे ब पिलो आइधिंग 90% पेरेंट्स ने मस्टड पिलो के बारे में सुना होगा अपने बड़ों से कि जैसे बच्चे का बर्थ हुआ है तो बच्चे के लिए मस्टड पिलो यूज करना शुरू कर दो यह बच्चे के लिए काफी अच्छा रहता है रीजन बियाइंड हम बच् बच्चे में फ्लैड हैड स्पॉट्स की प्रॉब्लम नहीं होती है बच्चे का सर एक प्रॉपर शेफ में रहता है मस्टड पिलो यह राई के दानों का पिलो बनाना बहुत सिंपल है आपको राई को एक कॉटन के कपरे में फिल करके उसे अच्छा से स्टिच करना है और बच्चे के लिए यूज करना है अगर आप चाहते है कि राई का पिलो कैसे बनाना है इस पर में एक वीडियो करूं तो आप मुझे कॉमें सेक्षन में कॉमें करके बता सकते हैं मैं इस पर भी एक सेप्रेट वीडियो बना दूँ जैसे कि जब अंश का बर्थ हुआ तो मै कर सकते हैं कि अगल इन डेने में काफी हेलफ़ुल रहता है सेकंड keep Ser seventhshock बैज को तब चलियो चलिए चलिए काफी बैनेफिशल रहता है क्योंकि बच्की कि समय सरफ साइद होता है पनी बैक पेज़िस के बच्चे के पीछे के हिस्से में black head spot problem हो जाती है अगर आप बच्चे को tummy time देंगे तो ये बच्चे को काफी relief किलाएगा बच्चे के back से बच्चा tummy पे लेटेगा और दीरे दीरे बच्चा tummy पे लेटने की वज़ा से इधर उधर पर लेटना सीखेगा और बच्चे के black head spot के problem भी solve होगी इसके लावा यह बहुत से other reasons के वज़े से भी beneficial रहता है जैसी कि बच्चे को बहुत जल्दी अपने head की movements पे control करना सिखाता है और यह बच्चे के लिए काफी ज़्यादा अच्छा रहता है tummy time पर upcoming days में एक separate video भी बनाने वाली हूं क्योंकि यह बहुत ज़्यादा important topic है और इसके बारे में हम parents को पता होना चाहिए अंच को मैंने tummy time 15 days के बाद से देना start किया था यानि कि जब 15 days का complete हो गया था उसके बाद से मैंने tummy time देना start किया and uncomfortable था इसके साथ मैंने इससे पहले कुछ कम समय के लिए दिया धीरे दिरे इसकी time limit में बढ़ाती गई तो यह काफी जादा अच्छा रहते हैं बच्चों को tummy पेट के बल लिटाने से हमारा मतलब है कि बच्चे को थोड़ थोड़ देर के पेट के बल लिटाए यानि कि बच्चे जादा तर इनिशल कुछ weeks में अपनी पीट के बल होते हैं आप change करें बच्चे की यह habit बच्चे को पेट के बल लिटाए इससे बच्चे के पिछले हिस पिछले हिस्से को थोड़ा से रिलाक्स मिलेगा बहुत से परिंस जटते हैं कि बच्चे को अगर हम पेट के बल लिटाएंगे तो क्योंकि इनिशिल कुछ डेज में बच्चे सरफ नोस से ही ब्रीथ करते हैं तो बच्चों के नोस के प्रेस होनी की प्रॉब्लम है जो देना है म reden है जाब बुदा ओपनरे अपने बच्चे के पास ताकि बच्य को कोई प्रॉब्लम ना बच्चे को पेट के बल लिटाने से बच्चे के बहुत सी हल्थ से लिएड पालम्स नुग होथी बच्चों में गैस की प्रॉब्लम होती है तो काफी हद तक सॉल होती है इसके लावा बच्चा इधर उधर प्लटना भी सीखता है यानि कि अपने नेक पर कंट्रोल करना सीखता है तो काफी अच्छा रहता है बच्चे को प्रेट के बल लिटाना फूर्थ प्रीप है कि आप बच्चे में फ्लैट है इसपोट के प्रॉब्लम को यह काफी हद तक रिकवर करता है इसके लिए फिफ्ट किप है कि आप जब भी बच्चे को ब्रेस्वीट कराएं तो बच्चे को दोनों साइट से कराई जाने कि अगर बच्चा हाफ एन आर के लिए फील ले रहा है तो 15 10-1 पॉजशन और 15 बीन टू-3 पॉजशिशन इसके वज़ा से एक ही पॉजशन पे बच्चा नहीं रहेगा क्योंकि जब बच्चा एक ही पॉजशन पे रहता है तो बच्चे की हैट के एक पटिकूलर एरिया में डबाव पड़ता है जिसके वज़़े से बच्चे में फ् इसका स्क्स टिप है मसाज, बच्चे के हigos एक एक गोल शेब देने में, आप जब इबच्चे की मसाज लेए, तो बच्चे के हट पे लाइट मसाज दे, बच्चे की हट इसrolog में आप से लाइटली प्रेस करेंगे, इसका लास्ट टिप है कि आप बच्चे की सोने की पोजिशन चेंज करते रहें जैसे कि बिइंग अपैनेट हमको पता ही है कि इनिशल कुछ टेज इवन वीक्स तक बच्चे राइट या लेफ्ट नहीं पलटते हैं सरफ एक ही पोजिशन पे सोते हैं अपनी बैक पे तो हमें कोशिश करनी है कि बच्चे का हम पोजिशन चेंज करते नहीं कभी लेफ्ट कभी राइट इसे बच्चे के एक पॉटिकुलर हेट के एरिया में दवाव नहीं पड़ेगा और बच्चा भी प्लेट प्लेट कर सोना सीख जाएगा लेकिन ध्यान रखें जब भी आप बच्चे देने में, क्यूँकि हम सबको टेंशन रहती है कि बच्चे का एक्ड़ गोल क्यूं नहीं है बच्चे का हड़ गोल होना चाहिए बच्चे का हैड पीछे से एकड़ मध चपटा क्यूं है तो यहिए तो आगर एप आप अप कड़ाई करेंगे तो आपके वर का हैड विद का है गोल नहीं है जब कि बच्चे की नॉर्मल दिलीवरी हुई है और कोई प्रॉब्लम भी नहीं थी डिलीवरी में तो यह होता है बहुत नॉर्मल है एंड विट टाइम ही अपने आप गोल भी हो जाता है अगर आप यह सब ध्यान में रखे तो क्योंकि 6 मन तक आते आते ब बच्चे में जो फ्लैट है इस प्रॉब्लम है वह अपने आप सॉल्फ होने लगती है कई बच्चों में यह वानिया तक भी सॉल्फ होती है तो यह बहुत ही नॉर्मल है इसके टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है आप बस यह सब टीब सब लाई कीजिए और आपके होता है बच्चों का उसे लेकर भी प्रेंस काफ़ी टेंशन में रहते हैं कि बच्चे के सर का उपड़ी हिस्टा काफी सॉफ्ट काफी नाव्रूत है चोट लगने की वज़़े से उस पे काफी impact हो सकता है तो ये जनरली बच्चे का 6 से लेके 1 year तक चलता है यानि कि 6 months से लेके 1 year तक बच्चे का ये mid of head soft रहता है और इससे hard बनाने के लिए आपको क्या-क्या tip करने है नमबर 1 आपको यहाँ पे हमेशा oil बढ़ना है ताकि ये mid time थोड़ा सा hard हो जाए second tip आपको करना है कि आपको बिल्कुल कि उसे बार-बार touch नहीं करना है कई बार बच्चों के head case area में कुछ गंदी की सी जम जाती है तो parents उसे खीच-खीच के निकालते है और आप note करेंगे जब आपको उसे निकालेंगे तो उसे बच्चे के hairs भी साथ में आएंगे तो प्लीज ए गलती ना करें अगर इसमें कुछ गंदी या dust जम गया है तो उसे एसट इस रहने दे वो विट टाइम निकल जाएगा थार्ट टिप आपको करना है कि इस एरिया को जो बच्चे का स्पोर्ट जल्दी से भढ़ने लगे और 6 मत एंवान एर तक आते आते ही अपने हाड हो जाता है और ये सब बच्चों के केस में होता है तो बहुत मलें तो मैंने आपको दोनों बच्चों के soft head spot के बारे में बताया है एक जो बच्चे के पीछे पड़ता है एक जो बच्चे के mid hair में पड़ता है आपको उसके लिए क्या tip करने है ताकि वो जल्दी से hard हो जाए या फिर वो जल्दी से goal shape में आ जाए तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है apply करनी है बच्चे में और बच्चे का head goal भी होगा and head का soft corner with time hard भी होगा hope ये वीडियो आप लोगों की help करेगी अपने बच्चे के head को goal shape देने में या head के soft corner को hard बनाने में अगर वीडियो अच्छी informative लगी है तो वीडियो को like जरूर करें आपने क्या क्या tip apply किये अपने लिए वो मुझे comment section में comment करकर जरूर बताए channel को subscribe करना और bell icon को press करना बिल्कुल न भूले thank you